Hi guys, welcome back to Nazar Har Ek share पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आने वाले वीक में बाज़ार के लिए कौन-कौन सी खबर जो होंगी मार्केट के ऊपर इम्पैक्ट डाल सकती हैं या मार्केट को अप कर सकती हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आपसे कहना चाहूँगी, अगर आपने फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट किया है तो चैनल को बेल आइकन को हिट करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको स्टॉक मार्केट के लेटेस्ट वीडियो के अपडेट टाइमली मिल सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये आने वाला जो हफ्ता है मंडे से पाँच दिन का नहीं रहने वाला है, क्योंकि थर्टीन मई को ईद है, जिस कारण मार्केट की छुट्टी हमको देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या न्यूज़ है इससे रिलेटेड हम वो चेक कर लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। तो गाइस, अभी हमको जो सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है इवेंट्स में, तो हमको क्वार्टरली रिजल्ट्स का सिलसिला लगातार देखने के लिए मिल रहा है। तो कंपनी के क्वार्टरली अर्निंग्स यहाँ अगर हम बात करें तो 165 कंपनीज़ के नंबर्स आने वाले हैं आने वाले वीक में। तो सबसे ज़्यादा ये पॉजिटिव न्यूज़ हमारे लिए है। बाकी कंपनियों को मैं कवर कर दूंगी, कुछ कंपनियां हो सकती हैं बट मेजर कंपनियों की अगर हम बात करें तो आने वाले वीक हमको उनके रिजल्ट्स अनाउंस होते हुए देखने को मिल सकते हैं। जैसे लार्सन एंड टर्बो हुआ, डॉक्टर रेड्डी स्टॉक हुआ, यूपीएल हुआ, वेदांता हुआ, सिप्ला, लुपिन एंड अगर हम बात करें ऐसी ही बड़ी-बड़ी दिग्गज कंपनी के हमको नंबर्स आने वाले हफ्ते में देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी लंबी लिस्ट आप देख सकते हैं। आपकी चॉइस ये रहेगी कि कौन से कंपनी या कौन से स्टॉक के ऊपर आपको रडार पर सेट करना है या फिक्स करना है कि अगर कंपनी के नंबर्स अच्छे होते हैं तो डेफिनेटली हम इस पर फोकस करेंगे। तो ये थी क्वार्टरली अर्निंग्स की बात, रिजल्ट्स की बात। अब हम बात करते हैं हमारी नेक्स्ट न्यूज़ की। जी हाँ दोस्तों, कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन आप सभी को दिखाई दे रहा है या सबकी सभी को पता है, कोविड सबसे बड़ा फैक्टर अभी मार्केट के लिए बना हुआ है। अगर हम बात करें हर जगह हमको केसेस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। आरजे ने भी कहा है कि अगर ऐसा चलता रहा तो बाकी सारे स्टॉक में हमको काफ़ी ज़्यादा डाउन मूवमेंट देखने को मिल सकता है। एंड डे डेथ की अगर मैं बात करूं तो पर डे की डेथ अभी four thousand one hundred eighty seven से ज़्यादा डेथ्स हमको देखने के लिए मिल रही हैं। ग्राफ आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हमको ये यहाँ पे नेगेटिव ग्राफ देखने के लिए मिल रहा है। डेली के काफ़ी सारे केसेस हमको देखने के लिए मिल रहे हैं। हम बाकी सारे राज्यों की बात करें, एमपी के अलावा भी महाराष्ट्र, दिल्ली, मुंबई सभी जगह केसेस डेली बढ़ते जा रहे हैं और यहाँ पे हमको कोई भी चीज़ कंट्रोल में देखने को नहीं मिल रही। तो इसका सीधा इम्पैक्ट हम स्टॉक मार्केट पे फ़िलहाल देख पा रहे हैं और इसकी वजह से ही हमको मार्केट दिन ब दिन क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है।
इससे रिलेटेड एक सुकून भरी खबर वैक्सीनेशन है, जो कि अभी उसकी सप्लाई भी बंद करके रखी हुई है। आ, अभी कुछ टाइम पहले ही जो यूथ हैं उनके लिए वैक्सीनेशन की न्यूज़ आई थी, बट अभी रजिस्ट्रेशन अभी कंटिन्यू चल ही रहे हैं, बट अभी कोई भी डोज नहीं लगा है और अब आने वाले समय में हो सकता है कि चीज़ें फिर से स्टार्ट कर दें, सप्लाई स्टार्ट हो जाए तो वो वैक्सीनेशन भी लग जाएगी। तो एक सुकून भरा एक खबर कह सकते हैं, पॉजिटिव न्यूज़ कह सकते हैं, बट केसेस हमको लगातार यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन अगर हम बात करें नेक्स्ट न्यूज़ की, देन अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमको डेटा की बात देखने को मिल रही है, वो है इकोनॉमिक डेटा पॉइंट। आपको पता है रिजर्व्स का, फॉरेन रिजर्व्स का, डिपॉजिट्स का, डब्ल्यू पी आई, इन्फ्लेशन डाटा, तो इस वक्त हमें कमिंग वीक में देखने को मिल रहा है वो सबसे इम्पोर्टेंट जो कि industrial products production and manufacturing production से रिलेटेड हमको मार्च वाला डेटा देखने को मिल रहा है, जो कि रिसेंटली हमको वेनसडे को रिलीज़ होते हुए देखने को मिलेगा। तो ये भी काफ़ी अच्छी न्यूज़ या काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती हैं जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़रूरी रहता है, बिकॉज़ इकोनॉमिक जीडीपी से रिलेटेड स्टॉक मार्केट पर काफ़ी इम्पैक्ट हमको देखने के लिए मिलता है। और वहीं अगर हम डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेक्शन की बात करें तो वो डेटा हमको अप्रैल में फ्राइडे फोर्टीन फोर्टीन्थ को देखने को मिल सकता है। तो इस पर भी अपना एक फोकस ज़रूर से रखें। देन इसके अलावा भी अगर हम न्यूज़ की बात करें तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ हम बात करने वाले हैं कमोडिटी मार्केट की। तो इसका इम्पैक्ट भी हमको स्टॉक मार्केट पर डेफिनेटली देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी अपना एक फोकस बनाए रखना है। इससे रिलेटेड भी हमको काफ़ी अच्छी न्यूज़ देखने को मिल रही है, जैसे कि ग्लोबल रिकवरी यहाँ पे कमोडिटी मार्केट में हमको देखने के लिए मिल रही है, बिकॉज़ इसका सीधा डायरेक्ट कनेक्शन स्टॉक मार्केट से होता है। तो इस पर भी अपना एक फोकस ज़रूर से आप रखें। अगर हम नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आरबीआई से रिलेटेड। आप सभी को मैंने पिछले वो वीडियो में बताया था कि आरबीआई ने अनशेड्यूल्ड मीटिंग रखी गई है, जिसमें पचास हज़ार करोड़ के लगभग आपको यहाँ पर बताया गया था लिक्विडिटीज देखने को मिल रही थी। तो ये सब न्यूज़ का इम्पैक्ट, ये फ्राइडे के दिन हमको देखने के लिए मिली थी ये न्यूज़, तो इसका इम्पैक्ट मंडे मार्केट पर डेफिनेटली हमको देखने के लिए मिल सकता है। इस पर भी अपना फोकस ज़रूर से रखें। अनशेड्यूल्ड मीटिंग क्यों रखी गई थी, इसका क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है मार्केट पर, तो ये सारी चीज़ें भी आपको देख के चलना है। देन अगर हम बात करें फॉरेन्स फॉरेन्स का डाटा, तो यहाँ पर हमको मई मंथ का डेटा देखने को मिलेगा फॉरेन का। यहाँ पर अगर हम बात करें नेक्स्ट न्यूज़ की, तो यहाँ पे अगर हम बात करें फॉरेन इन्वेस्टर ने भी अपना डेटा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हमको डिपॉजिट या कहना चाहिए, यहाँ पे हमको देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा पैसा निकालते हुए देखने को मिल रहा है। तो अगर हम डेटा की बात करें तो पाँच हज़ार करोड़ के लगभग यहाँ पर फॉरेन डेटा इसमें देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे पैसा निकालते हुए दिख रहा है। रीज़न सिंपल कोविड रीज़न है, लॉकडाउन रीज़न है, ये सब रीज़न यहाँ पे फॉरेन भी देख पा रहे हैं। तो कह सकते हैं हम इसका इम्पैक्ट भी स्टॉक मार्केट पे ज़रूर से देखने को मिलेगा। देन अगर हम बात करें, जी हाँ दोस्तों, यहाँ अगर हम बात करें डॉलर की, तो यहाँ पर हमको डॉलर वापस से नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। 72 से 75 रेंज पर ये अभी फ़िलहाल देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं एक महीने का चार्ट पैटर्न है। मैक्सिमम अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ थी, बट अभी रिसेंटली हमको काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी वाला डॉलर देखने को मिल रहा है। तो कह सकते हैं इसका भी इम्पैक्ट हमको कहीं ना कहीं मार्केट पर देखने के लिए ज़रूर से मिलेगा। देन अगर हम बात करें यहाँ पे क्रूड ऑयल की, तो आप देख पा रहे होंगे सेवेंटी थाउजेंड के करीब जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो कह सकते हैं कमोडिटी मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा ग्लोबली स्ट्रांग हो रहा है, ग्रो हो रहा है और यहाँ कमोडिटी मार्केट में भी काफ़ी हलचल देखने को मिल रही है। और क्रूड ऑयल की अगर हम बात करें तो ये भी हमको सेवेंटी रुपीज़ के सेवेंटी थाउजेंड के करीब हमको जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें मैं आपको क्यों बता रही हूँ, इम्पैक्ट स्टॉक मार्केट पे पड़े या ना पड़े, आपके नॉलेज के लिए सारी चीज़ें जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। तो इससे रिलेटेड ये न्यूज़ आपके लिए जानना ज़रूरी है। देन अगर हम बात करें तो जी हाँ फ्रेंड, यहाँ पे हम बात करने वाले हैं गोल्ड प्राइस की, जो कि वापस से हमको फोर्टी नाइन फिफ्टी थाउजेंड के करीब देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमको काफ़ी अच्छी रिकवरी एक कह सकते हैं देखने को मिल रही है। तो ये, ये थी काफ़ी सारी इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो आपके लिए मैंने ये वीडियो में इंक्लूड की हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें हमको काफ़ी अच्छा एक रिकवरी, ये देखिए अगर एक साल के चार्ट पैटर्न देखें तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमको गिरावट देखने को मिल रही है, बट फ़िलहाल हमको सोना फोर्टी नाइन फिफ्टी थाउजेंड के करीब देखने को मिल रहा है। तो गाइस ये थी मार्केट से रिलेटेड कुछ अपडेट जो आपके लिए जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी थी। अब जानने से पहले आपसे यही कहना चाहूँगी, अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आप लिंक में जाकर उसको ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी काफ़ी सारी अपडेट्स आपको प्रोवाइड की जाएंगी। देन जाते हुए आपसे कहना चाहूँगी कि ब्रोकरेज के नाम भी, ब्रोकरेज के नाम पर अगर आप भी अपना पैसा बर्बाद कर रहे हैं तो मैंने इंडिया के टॉप ब्रोकर की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है। आप वहां जाकर उनको ज्वाइन कर कर अपना डीमैट ओपन करा सकते हैं और ब्रोकरेज के नाम पर अपना पैसा बर्बाद होने से बचा सकते हैं। Thank you so much.